और इंडिया गठबंधन से नाराजगी पर Lalu Prasad यादव ने बड़ा बयान दिया है। तो देखिए, बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं इंडिया गठबंधन को लेकर Lalu Prasad का बड़ा बयान। लालू यादव ने कहा, ना मैं नाराज हूं, ना ही नीतीश कुमार नाराज, मीडिया के लोग भ्रम फैला रहे हैं। तो देखिए, साथ ही लालू यादव ने कहा कि बैठक काफी पॉजिटिव हुई है, सीट शेयरिंग जल्द से जल्द होगी। तो लालू यादव का बड़ा बयान आया आ गया है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार की नाराजगी के बाद अब लालू ने डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की।
कोई भी ये कहा गया उसमें कि Lalu Prasad और नीतीश कुमार दोनों नाराज है, बैठक से उठ के चले गए।
जी।
बैठक खत्म हो गई, सब आदमी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं जाता है, जो लोग है कम ही लोग जाते हैं, जो बोलना है और जो बात हुई वो सब बात बोला गया।
जी। जी।
अब अब ये तय ये हो चुका है कि एकदम सीट का बंटवारा जल्दी से कर देना है और आगे इसको आगे तेज़ी से बढ़ाना है।
जी।
ये बिल्कुल हाँ ठीक बोले हैं, ये उतना तेज़ी से नीतीश कुमार।
ललन सिंह कह रहे हैं पंद्रह बीस दिन में हो जाएगा बंटवारा सीटों का।
तो देखिए, इंडिया गठबंधन की दिल्ली में बैठक हुई थी, चौथी बैठक। लेकिन इंडिया गठबंधन में जिस तरीके से ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल ने पीएम उम्मीदवारी के लिए कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रस्ताव रखा उनके नाम पर, जिसके बाद नीतीश कुमार नाराजगी की खबरें सामने आने लगी, जिसके बाद अब Lalu Prasad यादव ने कहा, ना मैं नाराज हूं ना ही नीतीश कुमार नाराज हैं। सीट शेयरिंग के लिए लालू यादव ने कहा कि जल्द ही सीट शेयरिंग पर भी फैसला ले लिया जाएगा। तो देखिए, बड़ी जानकारी और Lalu Prasad का यादव का बड़ा बयान। उन्होंने कहा मीडिया के लोग भ्रम फैला रहे हैं। हालांकि ललन सिंह ने भी जो नीतीश कुमार की नाराजगी की खबरें हैं उसको खारिज किया है, लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार लगातार मीडिया से दूरी बना रखे हैं, ऐसे में बिहार की सियासत में लगातार नीतीश कुमार को लेकर सवाल उठ रहा है। क्या नीतीश कुमार बीच मझधार में फंस गए हैं? क्या अब नीतीश कुमार जिस इंडिया गठबंधन को बनाने के लिए कड़ी मेहनत की, अब उस इंडिया गठबंधन की जो बागडोर है वो कांग्रेस के हाथ में है, नीतीश कुमार को साइडलाइन किया गया है। लगातार इस तरह की खबरें सामने निकल कर आ रही है। वहीं बीजेपी भी नीतीश कुमार पर हमलावर है। बीजेपी भी लगातार कह रही है कि लालू यादव ने नीतीश कुमार को बीच मझधार में लाकर छोड़ दिया है। अब लालू यादव का बड़ा बयान आ गया है। लालू यादव ने साफ कह दिया कि ना ही मैं नाराज हूं ना ही नीतीश कुमार नाराज हैं। और दिल्ली से हमारे सहयोगी रवि फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। रवि, लगातार नीतीश कुमार को लेकर खबरें आ रही थी कि नीतीश कुमार नाराज हैं जब से मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम आगे बढ़ाया गया है। क्या कुछ जानकारी, जिस तरीके से लालू यादव ने कह दिया कि ना ही मैं नाराज हूं ना ही नीतीश कुमार?
रवि, तो हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा हमारे सहयोगी, लेकिन हम कोशिश करेंगे दोबारा संपर्क करने की। लेकिन आपको बता दें, Lalu Prasad यादव ने नीतीश कुमार के नाराजगी की खबरों का खंडन किया। उन्होंने कहा कि बैठक में काफी सकारात्मक बातचीत हुई।